प्रारंबिक समझने की कोशिश करिए कि अपने ही घर के मंदिर में ये चीज भगवान को दिखा देने मातर से आपके जीवन में प्यार बढ़ेगा तो क्या-क्या दिखाने से प्यार बढ़ता है उस पर पूरी बात करते हैं सुरुबात करते हैं आपके प्रदर्शन से प्रदर्शन आपके अपने जीवन का सबसे महत्पूर अंग बन चुका है आप दूसरों के लिए जीते हो दूसरों के लिए खाते हो दूसरों के लिए प खुशी आती है क्या अगर नहीं तो भाई ये कमी है तुम्हारी इसको आज क्या ठीक करना प्रादम करना आज इसमें थोड़ा सा बल डालना और इसमें थोड़ी सी कोशिश करना कि ये चीज़ें आपकी हम ठीक कर सकें इसे स्विवस्थित किया जा सकें आप दूसरों को दिखाने के लिए अच्छा खाना खाते हो आप दूसरों को दिखाने के लिए अच्छा कपड़ा पहनते हो आप दूसरों को दिखाने के लिए सुंदर बनना चाहते हो दूसरों को दिखाने के लिए सुंगार करते हो दूसरों को दिखाने के लिए ही पैसे क दूसरों को दिखाने के लिए ही आप educated होना चाहते हो, बड़ी जॉब पाना चाहते हो, बड़ा business करना चाहते हो, दिखा देंगे हम भी हम भी कुछ चीज है, एक्चली कहने का सीधा संदर भी है कि कभी न कभी उस बात का आपको अनुमान भान हो जाएगा, सत्य को स्वीकार क और क्या छुपाना चाहिए, कभ और क्या दिखाना चाहिए, कैसे दिखाना चाहिए, मैं अंग प्रत्यंग प्रदर्शन की बात नहीं कर रहा, प्रमित्मत हो जाना, यह सथ तुम्हारा अपने उपर है, इन सब बातों में तुम पर छोड़ रहा हूं, COM अपने हिसाब कर रहा हूं तुम्हारे बिक्तित्त की तुम्हारे सुभाव की तुम्हारे नेचर की तुम्हारी भाशा सहली की तुम्हारे तुम्हारे बिक्तित्त में जो आंतरिक उभार आता है अंदर से निकर करके मैं आज उसकी बात कर रहा हूँ मैं रोज जिसे ठीक किया करता हूँ मैं रोज जिस विशे पर काम किया करता हूँ आज उसी बात पर बात कर रहा हूँ उससे बिल्कुल भिन्न नहीं है आज आज हम कह रहे हैं कि भगवान को भी कुछ दिखाने की आवशकता है अगर तुम बगवान को ये वस्तू और इस प्रकार से दिखा दो तो तुम्हारे जीवन में प्यार बढ़ता है और और ज़रा ध्यान से समझना इसके लिए बहुत सारा समय नहीं चाहिए ये कुछ शडू में ही हो जाएगा ये तुम त्वरित कर पाओगे इस पे बहुत सारा समय नहीं लगेगा कि बगवान चल्दी प्रसन्मों होता है भाव काफू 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 में बगवान कहते हैं कि बगवान काफू काफू में भाव ही इकसार है भाव से भजलो हमें भाव से भजलो हमें तो भाव से बेडा पार है भाव से भजलो हमें अगर तुम भाव से भजते हो भाव बिन बिक्ती नहीं कोई भी वस्तू बाजार में हर वस्तु का भाव है हर वस्तु का अपना मुल्यांकन है हर वस्तु की अपनी कीमत है हर वस्तु की हर भावना की हर संवेदना की अपनी कीमत है कभी वो चीज पैसों से बिकती है कभी संवेदना संवेदनाओं से बिक जाया करती है सिदा उपाय को और लेकर के लेके चलूँगा आज मैं आपको मैंने जो प्रॉमिस किया था जो आपको वादा किया था कि ऐसी कोई चीज जो बगवान को दिखानी है उससे आपको प्रेम बढ़ेगा मुवस्तु है मिरन मैं बात कर रहा हूँ सीसे कि भगवान को आईना चड़ा देना है और उसी को रोज-रोज दिखाना है ये कम से कम पांच दिन कीज़ेगा आईने में सबसे पहले उपर ओम बनाईए फिर उसके ठीक नीचे स्वास्तिक बनाईए और उसके ठीक नीचे स्री लिख दीजे ये तीनों सुब अंक हैं ये तीनों सुब चिन हैं इनको सीसे में बनाईए और भगवान को दिखाईए जिनके दया गहराई से निकाल कर लाया हूँ पूरी शथ्था से करना जिनके दया धरम नहीं मन में मुखडा क्या देखे दर्पन में मुखडा क्या देखे दर्पन में जिनके दया धरम नहीं मन में दया धरम सेहनशीलता आदर्श प्रदर्शन दर्शन तक पहुचने की ये सत्यमाना मैं दर्शन सास्तर की चीज़े निकाल कर तुम्हें पहुचा रहा हूँ बहुत कहराई में जानने बाले लोग जो विद्वान होंगे जो उने शास्तर पड़े होंगे जो बहुत बयोबर्द होंगे वो इस बात को समझेंगे कि मैं दर्शन सास्तर कुडेल रहा हूँ आज तुम्हारे सामने इतनी सरलता और सहजता से जो तुम्हारे सामने परोस रहा हूँ इसके पीछे बहुत गहरा अथिन है बहुत गहरा रिसर्च है आदर करना है इसका पुरे शद्धा और पुरे विस्पास के साथ करना कभी भी किया जा सकता इसे सुभ दिनों में किया जाए तो बहुत अच्छा होगा सोमवार, गुरुवार, शुक्रवार, अधिकलाब पहुचाता है बाकि कभी भी किया जा सकता है छोटा बड़ा किसी मिसाइच का आईना आप बगवान को चड़ाएं, मंदिरों में बजा करके चड़ा सकते हैं, ये तीनों की तिनों चिन होने आवश्चक है, चरणों में रखिएगा फिर उसके बाद आईना दिखाएगा, आपके जीवन में दर्सन से प्रदर्सन तक और दर्सन तुम्हारे प्रेम का होगा, दर्सन तुम्हारे जीवन में एक अध्वुत आनंद का होगा, मिलन का होगा, संसर्ग का होगा, विवाह का होगा, वईवाहिक जीवन की सुख का होगा, आप सत्यमान ना, ये बैदिक परंपरा है और इससे सब को लाब हुआ है, पुर दिव्य ज्यानी शिव भक्त सद्गुरुनाजी माराज के मुखार बिंदु से सुनिये आनन्दम शिव महापुरान कथा दिनांग 10-18 अप्रेल 2023 समय दुपैर 12-4 बजे तक कथा इस्थल गाउं लोहा पोस्ट शेहरोल तैसील अर्की जिला सोलन हिमांचल प्रदेश सीधा प्रसारन देखिए संसकार ससंग चैनल पर इस कथा में यजमान बनने एवं कलश यात्रा के लिए संपर करें इस कथा को सुनने मात से सभी मनो कामनाएं पूर्ण होती हैं आयोजग श्री मनोवर चंदेल एवं सद्गुरुनाद धाम परवार सोलन बन्सर गंवर को तोब ऑूर्ण पर इस की ये ये विर विर ये रो फिरे जग का लिए